तो दोस्तों शुरू करते हैं आज के Infranews. पहली खबर जो आ रही है वो हमारे देश के सेमीकंडक्टर मिशन के अंदर आ रहे कई सारे अपडेट से रिलेटेड है, जहां पर हम फिर से बात करने वाले हैं Foxconn के बारे में, जहां पर इस कंपनी ने कहा है कि वो अप्लाई करना चाहते हैं देश के अंदर फिर से सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग यूनिट बनाने के लिए, लेकिन सेपरेटली। तो दोस्तों यहाँ पर ट्यूसडे को Foxconn ने स्टेटमेंट दिया है जहाँ पर उन्होंने कहा है कि वो अपना एप्लीकेशन फिर से सबमिट करेंगे। अब आपको मैं जिनको नहीं पता थोड़ी उनको हिस्ट्री समझा देता हूँ। Foxconn वेदांता दोनों कंपनीज मिलकर देश के अंदर डिस्प्ले मैन्युफैक्चरिंग फैब और 24 नैनोमीटर के सेमीकंडक्टर्स बनाने के लिए काम करने वाले थे, लेकिन कई रीजंस के चलते जो है वो बिड बाद में कैंसिल हो गई थी, वो जेवी जो था वो कैंसिल हो गया था। मैं एक डेडिकेटेड वीडियो प्रोबेबली आज इसके बारे में पोस्ट कर भी दूंगा कि हुआ क्या था, लेकिन इसके वजह से ये प्रश्न उठना शुरू हुए थे कि क्या ये जो इतनी बड़ी ढाई लाख करोड़ की इन्वेस्टमेंट थी वो इंडिया से चली जाएगी। तो ऐसा अभी आंसर जो आ रहा है वो काइंड ऑफ नहीं का है। Foxconn बोल रही है कि वो अपने आप इंडिया के अंदर ऐसी प्लांट सेटअप कर देंगे, उनको वेदांता की जरूरत नहीं है। प्रॉबेबली Foxconn कोई और पार्टनर ढूंढेगा, क्योंकि सब्सिडी क्लेम करने के लिए पार्टनर ढूंढना जरूरी है टेक्निकली। अब देखते हैं किस तरीके से चीजें आगे प्रोसीड होती है। अगली दोस्तों जो खबर आ रही है वो है Mumbai Metro Rail कॉर्पोरेशन से, जिन्होंने कहा है कि उनको एडिशनल 1000 करोड़ रुपए बैंक से रेज करने पड़ेंगे एज लोन, क्योंकि जो 3200 करोड़ की जायका फंडिंग आनी थी मेट्रो प्रोजेक्ट को बनाने के लिए वो डिले हो गई है। 2200 करोड़ वैसे ये पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन के थ्रू रेज कर चुके हैं और अभी और 1000 करोड़ का लोन ये लेने वाले हैं जो 13 से 15 महीनों के अंदर वापस कर दिया जाएगा। अब दोस्तों मैं आपको यहाँ पे एक और इंटरेस्टिंग चीज बता देता हूँ, जो बीएमसी गवर्नमेंट है या आप कहे तो Mumbai Metro Rail कॉर्पोरेशन एमएमआरडीए, अगर पूरे मुंबई की गवर्नमेंट को अगर देखें तो 80,000 करोड़ से ज्यादा इनके पास में एफडीज पड़ी है और उससे ज्यादा का बजट इनका वैसे भी हर साल का होता है एफडीज को छोड़कर। तो यहाँ पर ये जो अमाउंट है 1000 करोड़ रुपए, ये कोई बहुत बड़ी अमाउंट नहीं थी मुंबई के गवर्नमेंट के लिए कहीं से अरेंज करवाने के लिए, लेकिन फिर भी लोन लेने का यहाँ पर डिसीजन लिया गया है। अब फाइनेंसिंग बहुत कॉम्प्लिकेटेड चीज है, वो क्यों होती है क्या होती है वो एक्सपर्ट्स ही जाने, बट इस तरीके से यहाँ पर सिनेरियो प्ले आउट हो रहा है। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है वो है नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट लिमिटेड से, जहां पर इन्होंने बिड्स इनवाइट की है एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट सामने रखने के लिए एमआरओ फैसिलिटीज बनाने के लिए। तो बेसिकली ये एयरपोर्ट के आसपास का डेवलपमेंट होता है जहां पर मेंटेनेंस, रिपेयर, ओवरहॉलिंग इन चीजों के कामों को अंजाम दिया जाता है एयरपोर्ट के अंदर, और यहाँ पर ऐसी फैसिलिटीज जहां पर रिपेयरिंग हो पाए, ओवरहॉलिंग हो पाए, एयरक्राफ्ट कंपोनेंट्स को स्टोर किया जा सके, सिस्टम्स बनाई जाए ताकि प्लेन्स को एयरवर्दी रखा जा सके, इमरजेंसी के दौरान जो है एयरप्लेन्स के अंदर चीजें जो है ठीक की जा सके, ये सब चीजें करने के लिए ये बिड्स इनवाइट हुई है। तो बेसिकली जेवर एयरपोर्ट जो है ऑपरेशंस के लिए जो जो चीजें नेसेसरी है उनके लिए अभी ज्यादा तेजी से काम कर रहे हैं। अब ज्यादा एमआरओ कंपनीज है नहीं देश भर के अंदर, तो यहाँ पर जल्दी ही जो है हमें बिड्स आते हुए नजर आएगी जितनी लिमिटेड कंपनी है उनकी तरफ से। अगली दोस्तों जो खबर आ रही है वो है चेन्नई मेट्रोपॉलिटन एरिया से, जहां पर और ज्यादा फ्लाईओवर्स देखने हमें मिलने वाले हैं ट्रैफिक जंक्शंस के ऊपर, ताकि सिटी के अंदर इंप्रूवमेंट हो पाए, और ये ग्रेटर चेन्नई म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन ने कहा है। यहाँ पर दोस्तों एक कॉम्प्रिहेंसिव मोबिलिटी प्लान सामने रखा गया है जिसके अंतर्गत ये सब चीजें बोली गई है। वैसे चेन्नई को जाना जाता है सिटी ऑफ फ्लाईओवर्स, और इसी के अंदर ट्रैफिक को और बेहतर बनाने के लिए मल्टीपल इस तरीके के रोड प्रोजेक्ट्स को ये अंजाम देंगे। अगली खबर दोस्तों जा रही है the Indian National Space Promotion and Authorisation Centre IN-SPACe से रिलेटेड, जिन्होंने ईओआई सामने रखे हैं ट्रांसफ़र ऑफ़ टेक्नोलॉजी और स्मॉल सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल या एसएसएलवी के लिए, जो कि इंडियन प्राइवेट प्लेयर्स के लिए ओपन होंगे। तो इसका मतलब ये है कि जो एसएसएलवी रॉकेट है, ये अब प्राइवेट प्लेयर्स के लिए भी कोलैबोरेटिव वर्क के लिए ओपन होगा। इसके अंदर फिर चाहे मॉडिफिकेशन करना हो सैटेलाइट लॉन्च करना हो, ये सब चीज़ें जो है एसएसएलवी के अंदर हो पाएगी। और इंडियन स्पेस कंपनी के कमर्शियलाइजेशन में ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है। और दोस्तों, मैं ऐसे बता रहा हूँ, कुछ दिनों पहले ही एक और अनाउंसमेंट हुई थी, एक और नोटिफिकेशन था, जिसके अंतर्गत भारत के अंदर जो स्पेस कंपनीज़ है, उनमें फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट को अलाउ किया जाने वाला था। तो अगर हम स्टेप बाय स्टेप चीज़ों को कंपेयर करें तो धीरे धीरे फाउंडेशन ले किया जा रहा है भारतीय स्पेस इंडस्ट्री को एक्सेलरेट करने के लिए। अगली दोस्तों जो खबर आ रही है वो है South Korean chip maker S K Hynix से रिलेटेड, जो कि प्रपोजल देने के बारे में प्रिपेयर कर रहा है। तो यहाँ पर दोस्तों Hynix computer memory, consumer network devices, graphics memory जैसी चीजें बनाती है। माइक्रोन ऑलरेडी ऐसी सिमिलर इनकी कॉम्पिटिशन वाली कंपनी जो है, इन्होंने अपना बिजनेस यहाँ पे बनाने का डिसीजन लिया है। और जो फाइनल फैब्रिकेशन एंड पैकेजिंग वाला काम होता है, टेस्टिंग वाला काम होता है, वो SK Hynix भारत के अंदर करने के बारे में सोच रही है, ऐसा अभी हमें पता चला है। अगली दोस्तों खबर आ रही है वो वेस्ट बंगाल से, जहां पर ESSAR का Raniganj east coal bed methane block के अंदर 0.8 million metric standard cubic metres per day की कैपेसिटी से प्रोडक्शन होना शुरू हो गया है। तो दोस्तों one million metric standard cubic metres per day का टारगेट यहाँ पर रखा गया था इस प्लांट के शुरू होने के बाद में, और ये इसके अभी बहुत करीब पहुंच गया है। यहाँ पे इसके कारण जो है ओवरऑल देश के प्रोडक्शन को तो हेल्प मिलेगी ही, लेकिन जो सीईओ वैसे उन्होंने कहा है कि जो रिमेनिंग माइलस्टोन है वो आने वाले बहुत कम समय में अचीव कर लिया जाएगा, और इसके लिए जो ये को ब्लॉक्स है इनकी वायबिलिटी इंश्योर होगी। अगली खबर दोस्तों आ रही है वो है हमारी ई रूपी पेमेंट से रिलेटेड, जहां पर जहां पर आरबीआई ने डिसाइड किया कि वो सेंट्रल बैंक की जो डिजिटल करेंसी है इसके ट्रांजैक्शंस को 10 लाख रुपए बढ़ाना चाहता है। करंटली जो 10,000 चल रहे हैं उससे तो ये छोटी अमाउंट्स है, लेकिन डिजिटल रूपी भी बहुत नया कॉन्सेप्ट है और यूपीआई क्यूआर कोड्स के जरिए गवर्नमेंट चाहती है कि इनको यूज किया जा सके। तो अभी करंटली अगर आप ई रूपी के बारे में थोड़ा बहुत जानते हो तो इसके भी क्यूआर कोड्स आते हैं अगर आप किसी को भेजना है लेना है तो, लेकिन ये यूपीआई के वाले क्यूआर कोड्स नहीं होते। तो गवर्नमेंट चाहती है कि इनको इंटरऑपरेबल बना दिया जाए, एक ही क्यूआर कोड जो है यूपीआई और डिजिटल रूपी दोनों के वॉलेट्स के लिए इस्तेमाल हो सके। इसके बाद में होगा ये कि ज्यादा से ज्यादा लोगों के लिए ऑप्शंस होंगे डिजिटल रूपी में पेमेंट लेने और देने के लिए। अब इसको वैसे टाइम लगेगा एक्सेप्टेंस के लिए, क्योंकि जो वॉलेट्स है उनको भी अपने आप को रेडी होना पड़ेगा, जो यूपीआई ऐप्स है उनको भी अच्छे से रेडी होना पड़ेगा, जिसके बाद में ये चीजें हो पाएगी। अगली दोस्तों जो खबर आ रही है वो है दिल्ली से, जहां पर ट्रैफिक को कम करने के लिए East Kidwai Nagar एम्स से लेकर साउथ एक्स मार्केट के बीच में एक नया स्काईवॉक बनाने का डिसीजन लिया गया है और ये एम्स ओवरपास के पास में होगा। तो यहाँ पर दोस्तों एक यू टर्न अंडरपास भी बनाया जाएगा दिल्ली हद तक, और जो लोग रिटर्न आएंगे न्यू दिल्ली रीजन के अंदर वो इस अंडरपास लूप का इस्तेमाल कर पाएंगे। तो दोस्तों थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड ये स्ट्रक्चर है, पीडब्ल्यूडी सीपीडब्ल्यूडी मिलकर इसके लिए काम करने वाले हैं, लेकिन पेडेस्ट्रियन ऑप्शंस और जो ट्रैफिक मैनेजमेंट है वो थोड़ा इसकी वजह से बेहतर बन जाएगा। अगली दोस्तों जो खबर आ रही है वो है हमारे देश के अंदर मिले हुए लिथियम से रिलेटेड, जहाँ पर अप्रूवल दे दिया गया है mines and minerals development regulation act के अंतर्गत मिनरल्स के अंदर लिथियम को भी अप्रूवल देने के लिए। वैसे सिर्फ लिथियम को नहीं दिया गया है, पांच टोटल मिनरल्स को अभी इंक्लूड किया गया है। और मैंने आपको कहा था कि इस साल हमें प्रॉबेबली जम्मू एंड कश्मीर के अंदर जो लिथियम मिला है उसके माइनिंग की बिड्स ओपन होते हुए नजर आ सकती है और इसी के अंतर्गत ये अप्रूवल्स आना जरूरी थे। अब क्योंकि अब ये आ गए हैं तो सरकार इनके लिए बिड्स ओपन कर सकेगी और हमें अगले साल या इस साल के अंत तक एक्चुअल ग्राउंड वर्क होते हुए इनके ऊपर नजर आएगा। आज के AskPT सवाल के बारे में बात करें तो हिमांशु साहू पूछते हैं, why doesn't government directly upgrade all railway tracks to 200 kilometre per hour? This will save them money in future and how much it is cost to rail track 200 kilometre per hour. तो देखो यार, मैं एक यहाँ पे चीज़ बताता हूँ कि जो रेलवे ट्रैक्स आज देश के अंदर मौजूद है इनमें से बहुत कम ऐसे सेक्शन है जिनको एक्चुअल में 200 किलोमीटर पर आवर पे अपग्रेड किया जा सकता है। ट्रैक अपग्रेडेशन का ये मतलब नहीं है कि ट्रैक की जो लोहे होते हैं या जो ट्रैक का डिजाइन है उसको चेंज कर दिया जाता है। जनरली ट्रैक अपग्रेडेशन का मतलब ये होता है कि जो कर्व्स है, जो ब्रिजेस है, जो ग्रेडियंट्स है, स्लोप्स होते हैं, उनको मिटाने की, कम से कम करने की कोशिश की जाती है। जो सेफ्टी उसको बढ़ाई जाती है, चाहे वो सिग्नलिंग के हिसाब से हो, जॉइंट्स की क्वालिटी हो, पॉइंट्स की क्वालिटी हो, जो फेंसिंग हो जिसके वजह से अंदर कोई बीच में घुस ना पाए, ये सब चीज़ों को इंप्रूव करने की वजह से ही स्पीड ट्रेन की बढ़ाई जा सकती है। लोकोमोटिव कोचेस ये ऑलरेडी केपेबल है और सीधे सेक्शन में जब ट्रैक होता है तो वो भी ऑलरेडी केपेबल है। तो हर एक सेक्शन ऐसा है ही नहीं, कुछ सेक्शन ऐसे हमारे यहाँ पर घाट वगैरह एरियाज के अंदर या कुछ ऐसे रीजन्स के अंदर जहाँ पर आपको बहुत ही ज़्यादा शार्प कर्व्स देखने मिलेंगे, उन कर्व्स को आप सीधा नहीं कर सकते बहुत बड़े मेगा प्रोजेक्ट के बिना। इसके अलावा कई जगह पर जो है इतना कंजेशन होता है कि वैसे भी ट्रेन की स्पीड उतनी पहुंच नहीं सकती। कई चीज़ों को अप्लाई करने के बाद में रेलवे मैक्सिमम ज़्यादातर सेक्शंस में 100 से 150 और 160 तक की स्पीड पे ही ज़्यादातर मैनेज कर पाएगी। हार्डली कुछ सेक्शंस होंगे जो 200 तक पहुंच पाएंगे, लेकिन रेलवे जो है पूरे सिस्टम को इस तरीके से अपग्रेड टेक्निकली कर ही नहीं सकती। ये एक 150 साल पुराना सिस्टम है। इसकी आगे की स्पीड अपग्रेडेशन के लिए रेलवे को न्यू ट्रैक्स ही बनाने पड़ेंगे, फिर चाहे वो बुलेट ट्रेन कॉरिडोर्स बनाना हो, जिस तरीके से केरला सिल्वर लाइन प्रोजेक्ट है, महाराष्ट्र के अंदर का भी Pune Nashik high speed rail project से ऐसे काइंड ऑफ प्रोजेक्ट बनाने पड़ेंगे अगर 200 के ऊपर जाना है। Brand new railway tracks and railway routes बनाने पड़ेंगे न्यू टेक्नोलॉजी के साथ में, क्योंकि अपग्रेडेशन एक लिमिट तक ही हो सकता है। आप आईफोन 5 को जो है आईफोन 14 नहीं बना सकते, उस तरीके का ये काइंड ऑफ चीज़ है। वैसे एक डेडिकेटेड वीडियो मैं उसके ऊपर बनाऊंगा जो आपको कुछ दिनों में चैनल पर देखने मिलेगा। बाकी अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो इसे लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। न्यूज़ अगर आप सबमिट करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन आपके लिए लिंक मिलेगी और मिलेंगे अगले वीडियो।